इन्डिया इन दोनों में पहले यमन से आये हूथी वे द्रोहियों के वीडियो को देख लीजे वो इस फायर पावर से अमेरिका और इसरेल दोनों को डराना चाहता है लेकिन इस स्वक्त पूरे पश्यमेशया में अमेरिका और इसरेल का फूपस इरान बन चुका है बाइडन की सेंटर्ल कमांड एक्टिव हो चुकी है सीक्रेट एरवेस से लगातार राग में उडान भरी जा रही है ये बात साफ है कि इराग और सीरिया के बाद अब अमेरिका का टार्गेट नमबर तीन इरान है लेकिन इरान पर अटैक कब होगा? कैसे होगा? हमला कितना खतरनाक होगा? इसका सिर्फ अंदासा लगाया जा रहा है ये राग में टेक आफ करने वाला विमान अमेरिका का सबसे खतरनाक लॉंग रेंज वाला बम वर्शक है नाम है B1 बॉमर सीरिया और इराक पर बमबारी के लिए कितने बॉमर, कितने फाइटर जेट शामिल होए ये अभी तक नहीं बताया क्या है लेकिन मिशन खत्प होने के बाद ये बात जाहिर कर दी गई कि अमेरिका ने सीरिया और इराक के अंदर 85 टार्गेट पर हमला किया लेकिन इनके उड़ान लगातार जारी है और यही इस वक्त इरान का सबसे बड़ा दर है कि अगर बीवन बॉमर का रुख तेरान की तरफ कर दिया गया तो क्या होगा इराक में गुसा कैसे उबल रहा है उसकी तस्वीरें अमेरिका को परिशान जरूर करेंगी बगदाद में उन लोगों के जनाजे के साथ प्रदर्शन हुआ जो अमेरिका की एर स्ट्राइक में मारी गए है इराक का दावा है कि कताय भेजबुला या हश्ड अल शाबी से जोड़े सोला लड़ाके अमेरिका की बंबारी में मारी गए है लोगों की हाथों में इनकी तस्वीरें और अमेरिका को मुथोर जवाब देने की मान की जा रही है सबसे बड़ी दिमांड ये है कि अमेरिका की फौश पूरी तरह इराक से बाहर चली जाए हज्द, अल, शाबी और कतायब हिजबल्ला इराक के वो मिलीशिया गुट है जिन्होंने आईसिस को मार कर खदेर्ने में बड़ी भूमी का अदा की दी यही वज़े है कि तब एरान ने भी इनकी पूरी मदद की थी इरान और अमेरिका के बीच अचानक से युद्ध वाला माहौल बन चुका है घाजा में हमास और इस्रैल के युद्ध के बाद अब पहले फोकस यमन पर केंडिट हुआ और अब इराट पर अमेरिका के बंबारी के बाद इरान को टार्गेट करने की मांग की जा रही है क्योंकि इराक और सीरिया में जो मिलीशिया इस वक्त अमेरिका के दुश्मन बन चुके हैं उनको इरान से ही पूरी मदद मिलती है ये बात तो खुद एरान भी पूरी तरह खारिज नहीं करता है इराग और सीरिया पर बीवन बॉमर से तबाही मचा कर अमेरिका ने एरान को बहुत बड़ा मैसिद दिया अमेरिका अब एरान को बताना चाहता है कि वो इसी तरह तहरान पर, शिराज पर, सिस्तान, किर्बान पर और एस वहान पर बंबारी कर सकता है और उन्हें मिट्टी में मिला सकता है ऐसा अमेरिका एराग में सर्दाम के खिलाफ कर चुका है लीविया में गददाफी के खिलाफ कर चुका है अमेरिका चाहता तो ये बंबारी F-16 और F-15 जैसे विमानों से की जा सकती थी लेकिन अमेरिका ने B-1 सुपर बॉमर का इस्तेमाल किया यानी अमेरिका ने बता दिया कि वो चाहे तो अपने काउंटर स्ट्राइक का दर्जा 10 गुना बढ़ा सकता है और ऐसा वो B-1 जैसे बॉमर के जरीए बहुत आराम से कर सकता है अमेरिका के पास साथ से ज़्यादा B-1 बॉमर है ये 34,000 किलो पेलूट के साथ 24 क्रूज मिसाइल लेकर उड़ सकता है रफता तेड़ हजार किलोमेटर प्रतिगंटा B-1 बॉमर अमेरिका का सबसे बरोसे मन और उसकी बॉमर्स वाली फ्रीट का वर्प होर्स कहा जा सकता है जो सबसे तेज ओड़ कर दुनिया की किसी ही लोकेशन पर पहुंच सकता है ये ऐसा काला दैते है जो अकेले दम पर कई मोर्चों पर इरान की ताकत को एक जटके में ख़त्व कर सकता है अमेरिका की बॉमर वाली ताकत भी आपको दिखाते हैं क्योंकि इरान के खिलाफ तनाव का लेबर अब पाइडल की नाक से उपर जा रहा है ऐसे में सवाल है कि क्या वक्त आ गया है कि अमेरिका अपने सबसे खतरनाग बॉमर्स को सबसे बड़े मेशन के लिए तैनाद करने पर मजबूर हो जाएगा भीवन से बंबारी करके अमेरिका ने दिखा दिया है कि वो ऐसा करने से हिच केगा नहीं सवाल है कि क्या अमेरिका वाकरी नया युद्ध करने के लिए तयार है क्या वक्त आ गया है कि अमेरिका ने जो गलती योकरेन को लेकर की है उसे इरान के साथ नहीं दोराएगा यानि वो खुलम-खुला जंग करेगा अमेरिका के कौन-कौन से बॉमर किसी भी वक्त किसी भी डेप्लामेंट के लिए तयार है ये भी देख लीज़े B-52 को देखिए अमेरिका का सबसे पुराना लेकिन सबसे ख़दरनाक बॉमर जब ये रनवे पर चलता है तो और ज्यादा विद्भनसक नजर आता है अमेरिका की पास इरान को डराने के लिए बहुत कुछ है अमेरिका का B-52 बॉमर 32,000 किलो के बंब लेकर उड़ता है ये एक न्यूक्लियर बॉमर है आठ एंजिन की पावर से उड़ने वाला B-52 दोनिया का सबसे पुराना और सबसे ख़दरनाक बॉमर माना जाता है साट के दशक में अमेरिकी एरफोर्स का हिस्सा बनने के बाद इससे लगाता आधुनिक बनाया गया और यही वज़य है कि साट साल बाद आज भी ये उड़ान भर रहा है B-2 को देखिए अमेरिका का स्टेर यानि रैडार की पकड़ में ना आने वाला बॉमर और B-1 को तो आपने देखी लिया है अमेरिका के सुपर सोनिक बाउमर को कुछी घंटों के नोटिस पर दोनिया में कहीं भी मिशन के लिए भेजा जा सकता है अमेरिका और इरान के बीच तनाव इस लेवल पर पहुँच चुका है कि डर है कि एक नया खाड़ी युद बहुत जल्दी शुरू हो सकता है इसलिए सवाल है क्या इराक और अमेरिका के बाद अब इरान और अमेरिका की जंग होगी और हुई तो इसका धायरा कहां तक पहलेगा अमेरिका और इरान का युद क्या वर्ल्ड वार में तब्दील हो सकता है यही सबसे बड़ा सवाल और डर भी है इनी सब बातों से इस सुवक्त खाड़ी देशों में तनाओं बहुत ज़्यादा है यमन से हूथी विद्रोहियों के नए वीडियो से तनाओं के लेवल को समझा जा सकता है भूथी मिलीशिया ने अपनी ट्रेनिंग दिखाई है यह वीडियो उसने अमेरिका और इस्रेल के लिए बनाया है भूथी ने रॉकेट फायर करके दिखाए है भूथी ने अपने ड्रोन ओडा कर दिखाए है भूथी विद्रोहियों ने दिखाए है क्योंकि बं कितने सठीत तरीके से निशाने पर गिरते हैं। जगे जगे टार्गेट पर इसरेल का छंडा बताता है कि हूथी मिलीशिया के टार्गेट पर इसरेल सबसे बड़े दुश्मन की तरह है। भूथी विद्रोहियों के टैंक T-72 भी इस युद्धा ब्यास में शामिल है। उसकी स्पेशल पोस्ट भी किसी मिलिटरी पोस्ट पर हम्ला करके दिखा रही है। जो ड़मी टार्गेट है। वहां अमेरिका और इसरेल के ठंडे लगे है। यमन इस वक्त अमेरिका और ब्रिटन दोनों के टार्गेट पर है। लाल सागर में अमेरिका और ब्रिटन के कार्गो जहाजों पर मिसाइल हमले हो रहे हैं। और यही वज़य है कि ब्रिटन की वाइब सेना अपने खतरनाग वाइटर जेट की दोरो फाइटर डाइपून को बंब से लैस कर रही है। इस जहाज को हूथी बेदोहियों का टार्गेट खत्म करने के लिए तैयार किया जा चुका है। यह लेजर गाइड़ेट बंब है ऐसे ही बाइजरेल ने घाजा पर इस्तेमाल किया है। और अब इनसे ही ब्रिटन यमन पर हमला करने के लिए बेकरार है। यह लेजर बंब है। यह लेजर बंब है।